कि जैहिन मेरे दोस्त मेरा नाम jest II lights जैगोली और आप सभी का एक पर फिर से स्वावित है टैक्सि क्लास में या फिर कहूं डारेक्ट टैक्सिक लास में डारेक्टेक्स के साथ इसी चैनल पर हम लोग आपका indirect टेक्स डाइट विडियो भी बहुत जल्दी शुरू करने वाले हैं अगर आप इस वीडियो से इत्तुस हाब अगर कुछ सीख कर गए तो आज इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा आज जो हम एम रखते हैं अपनी इस वीड देरे करके आएंगे लेकिन सप्टेंबर अटेंट सप्टेंबर तो हजाट चोबिस के लिए वीडियो बन रही है तो उस अटेंट के लिए हाउस प्रोपरटी सबसे ज्यादा इंपोर्डेंट चैप्टर है तो हमने इसी चैप्टर से आप लोग की शलूवात की है छोटा स और प्यारा सा चैप्टर है, बड़ा प्यारा सा चैप्टर है ल कितने सेक्शण आते सब से अग्या मतलब होता है किसी भी हैड में अगर आप इनकम पैलक्यलेट कर रहे तो हर है एक चार्जिंग सेक्शन होता है जो आपको बताता है कि अगर आपको house property घर में आना है house property head में आना है कोई भी अपनी income लेकर तो आपको इस section में लिखी हुई बाते मानना पड़ेगा उसके बाद ही हम आपको enter करने देंगे तो section 22 क्या कहता है section 22 यह कहता है सबसे पहली बात भाई सब आपके पास एक house property होनी च चाहिए दो बाते आप mainly fulfill कर देना तीसरी condition बस normal सी है लेकि दो बाते आपके पास जुरूर होनी चाहिए और आपके पास कोई भी land building होनी चाहिए land building एक साथ होनी चाहिए चलिए जी सबसे पहली बात मैं आपका एक ब्रहम दूर कर दूँ कई बच्चे सोचते कि house property में बने को मिलता है house तो आपके दिमाग में पिक्चर बनी सिर्फ घर जो कि totally गलत है house property chapter सिर्फ residential के लिए नहीं बना house property chapter commercial properties के लिए भी बना है सर commercial properties में क्या क्या आएगा commercial properties में shops आ सकती हैं go down आ सकते हैं workshop buildings वगेरा आ सकती हैं यह सारी की सारी मैंने यहाँ पर सिनेमा बिल्डिंग वगेरा यह सारी की सारी मैंने यहाँ पर mention कर रखी हैं अगर यह PGP head में नहीं आती तो इनसे आने वाली income मेरी कहां पर consider की जाएगी house property head में consider की जाएगी अगर आपने कोई भी house property rent पर दे रखी तो उससे आने वाली income मेरी consider होगी house property में लेकिन अगर आप उस property को बेच रहे हैं तो वो जो उससे आने वाली income होगी वो capital gain में अगर आपको frequently बेचने का यह काम है तो वो आपकी income tax होगी PGP में तीन तरीके से आपकी income tax हो सकती है किसी भी house property को लेकर चलिए analysis of section 22 क्या कहता है मैंने आपको तीन बातें बताई थी land and building must be upper tenant there too and second one is आप उस house property के मालिक होने चीए and third one is less important purpose क्या है एक करके discuss करते हैं आपकी वो building और जो land है वो साथ में attach होने चीए that means यह नहीं होना चीए कि आपकी land यहां पर और आपकी building दो किलो मेटर दूर है ऐसा नहीं चलेगा आपकी building और land एक साथ होने जरूरी है जैसे for taking an example माली जैक खाली लेंड का टुकडा है खाली लेंड का टुकडा है खेत है माली जै तो उस खेत से आने वाली income तो agriculture हो जाएगी लेकिन अगर माली जैगी मैने वो land खाली लेंड है खेत नहीं है एक ऐसे ही जमीन पढ़ी बंजर जमीन पढ़ीその behalf वहां पर कोई building तो नहीं है that means we haمر पर कोई house property नहीं है, तो उससे आने वाली income मेरी IFOS, income from other sources में tax होगी, लेकिन माल लिजे साथ हैं में उसके एक building भी बना देता हूँ, वो building भी किराये पर दे देता हूँ, तो land and building attached there to, app attendant there to, that means हो जुड़े हुए हैं, तो उससे आने वाली income मेरी house property में consider होनी चीए, ठीक है भाईया, ठीक है जी, subletting of house property उसके बाद इन्होंने concept बताया कि subletting of house property का भी concept आ सकता है, let's say माली जे मैं हूँ मैंने अपनी एक pro house property किसे को किराये पर दी, उसने फर्दर वो किसी दूसरे बंदे को किराये पर दे दी, अब मैं तो ओनर था, SSC, SSC must be owner, owner of the house property, मैं ओनर था, इसलिए वो house property से आने वाली income मेरी house property में tax होगी, लेकिन मैंने जिसको लेंड इक, उसने and साथ में आप उसके owner होने चाहिए, owner में कौन-कौन सी बाते consider करके चल ली, क्या मेरा sale deed में नाम होना जरूरी है, बिलकुल जरूरी नहीं है, sale deed में नाम होना कताई compulsory नहीं है, आपका नाम हो भी सकता और नहीं भी हो सकता, क्या मैं ownership freehold ही होना चाहिए, नहीं leasehold ownership भी ownership consider की जाएगी, sir leasehold ownership का क्या मतलब है, leasehold ownership का मतलब है कि आपका उस पर freehold right नहीं है, that means कि let's say माली जे आपको कोई building आपने 99 years की lease पर ली, वो leasehold property है निन्यानमे साल के बाद उस building को धार दिया जाएगा, उसको दुबारा construct किया जाएगा, जो construction post होगी आपको दुबारा देनी पड़ेगी, मालिकान आपको दुबारा मिल जाएगा, that is leasehold property तो freehold भी हो सकती है, leasehold भी हो सकती है, ownership, क्या आप उसके deemed owner भी हो सकते हैं, मानो या ना मानो, मानना पड़ेगा, हाँ साब, section 27 के according, जो आगे पड़ेगी हैं, section 27 के according, आप deemed owner भी हो सकते हैं हाँ, जी, अगर आपका बाइटांस माली जे dispute चल रहा है, property की ownership में, दो भाईयों की लड़ाई चल रही है, ownership को लेकर, तो किसको owner माने, ownership तो खतरे में आ गई, किसके हाथ में मैं tax करूँगा income, तो देखे, income tax या पास right है, वो किसी एक को owner मान सकता है, अगर court case वगेरा चल किसी property को लेकर, लेकिन उसमें से भी beneficial owner किसको माना जाएगा, जो rent वगेरा ले रहा है, जो उस property से benefit उठा रहा है, उसको, उसका beneficial owner माना जाएगा, उसी के हाथ में मोटा मोटी, उस house property की income tax की जाएगी, purpose क्या होना चीए, देखे, वो house property किसी भी purpose के लिए use करो, बस अपने business क काम धंदे के लिए use मत करना, क्योंकि section 30 जब आप PCPP में मेरे साथ पढ़ेंगे, तो वहाँ पर आपको बताया गया कि national rent किसी भी property का वो पेइंडल में डाविट नहीं करने दिया जाएगा, बात समझ आई की नहीं आई, चलिए section 22 समझ आया, basic section charging section था, ठीक है साथ, उसके ब flats sale करते हो, that means है आपका काम है flats खरीदने बेचने का, building बनाते हो, खरीदने बेचते हो, तो इन्होंने कहा, ये लोग क्या करते थे, ये बड़े डिशाने बनते थे, कही की साल तक बोलते थे कि ये building भीकी ही नहीं है, complete नहीं हुए है, तो सरकार नहीं कहा, एक बात सुनो, अ builder लोग थोड़े से कफा हुए, दोनों की मांडवली हुई, बीच में एक रास्ता निकाला गया, सरकार बोले ठीक है, दो साल तक, दो साल तक मैं मानती कोई flat नहीं बिक सकता है, लेकिन दो साल के बाद अगर वो नहीं बिका, तो उससे आने वाली income, जबरदस्ती आपके आप में house property head में tax कर दी जाएगी, चाहे आए, चाहे ना आए, मैं दो साल तक का time दे रही हूँ आपको, सरकार बोलती है builder को, बेच दो बेच ना है, दो साल कहां से लुगा मैं, जब भी आपका completion certificate आया है house property का, जिस भी साल में आया है, उस साल के खतम होने के दो साल बाद त उसकी जो GAV लेंगे, वो हम लेंगे, निल लेंगे साब, stock in trade, annual value लेंगे, निल 2 years from the end of the financial year, जिस साल में भी वो complete होगी, बात समझाई की नहीं आई, आ गई साब, अगर बाइचास माल लीजे, उसका ये काम ही होता, flat खरीदने बेचने का, खरीदने बेचने का, खरीदने ब विकी, नहीं कुछ हुआ, उसका दो साल तक वो vacant पड़ी है, खाली पड़ी है, तो वो कहते हैं, दो साल बाद हम माल लेंगे, वो आपने किराए पर चड़ा दी और उससे आपको rent आना शुरू हो गया है, आईए साब, आगे चलते हैं, example आप एक बार खुद से ready कर लेंगे वीडियो पोज करके अभी, meaning of the certain terms, कुछ terms उन्होंने बताई, चलिए, example मैं आपको पड़ाई देता हूँ, कि अगर कोई भी public school है, उसकी कोई building है, आपने वो किराए पर दे दी है, तो वो PGBP में tax होगा, consider as income from PGBP, if a public school has let out a part of the building to a bank, in case rent received, consider income under that PGBP, सारे expenses उसके debit करने दि आईए जी, finally आपका जो term थी, जिसका जो कहते हैं कि भाया house property chapter पढ़ रहे हो, income calculate करके बताओ, वो आया है आपका, आप कैसे किसी भी house property की income calculate करें यह, लेकिन उससे पहले आपको तीन बाते में यह आपर पता होनी चाहिए, जो बहुत जरूरी है, आपको rent के प्रकार्स पता कि rent लिया है, आप उगाई करके, हर महीने की 30 तारीकों, 10 तारीकों, नहीं साथ, आप देखिए, बीच में क्या होगा, एक बारतालाब चली, सरकार के और हो सकता है, टाइम थोड़ा जगा लग जाए, लेकिन में है, मेरा आप लोग की यहां तक पहुचाना concept को, यहां से उ प्रोपर्टी पूरे साल चड़ाई नहीं चड़ाई, मुझे क्या पता, तुने वो 18,000 पर मंत की rent पर दे रखी, या 25,000 पर मंत की rent पर दे रखी, मुझे तो कुछ पता ही नहीं चलेगा, और मैं कहां तेरे पीचे-पीचे भागती फिरूँगी, क्यों, क्योंकि आउस पर से इंकम आने वालों का बेस कब है, इंडिया में दो ही हैड की income सबसे जादा हो थी, एक salary हैड की और पीजीवीप हैड की, या तो लोगबाग बिजनस में हैं, या लोगबाग salary हैड में, वहाँ पर किसी को trace करना आसान है, मतलब उस पर अगर मैं resources लगाऊं, तो मैं पाउं मैं तुम्हें बताता हूँ, या बताती ही, कि आपको कितना rent मानना है, ठीक है, ठीक है साब, बोले ठीक, आप बताओ, शुरू किया, सरकार बोली देखे, तुम्हारी locality में, मैं सबसे पहले पोछूँगी, तुम्हारी locality का rent कितना है, locality का मतलब, तुम्हारे आजू-बा चीजें fair है, कोई गलत चीज नहीं हो रही, fair rent है बात समझें, उसके बाद आए municipal valuation, municipal rent, municipal rent क्या होता है, देखिए हर area की municipality होती है, उस municipality में, municipal tax निकालने के लिए, तो उस area में municipality बताती है, कि इस area का municipal rent इतना होना चीए, मतलब, rent इतना होना चीए, उस rent को बोलते है, municipal rent, rental value determined by the municipality for the purpose of charging municipal tax, house tax, property tax, बात समझें, municipality बताएगी, एक तो मैंने आपके local area का rent ले लिया, same locality का, एक मैंने municipality सरकार का पार्ट है, ये जूट नहीं बोल सकती, एक मैंने rent control act बना दिया, rent control act क्या होता है, आप कोई भी product खरीदने जाते हो, पार लिजी का biscuit का packet खरीद, biscuit का packet खर पीछे पड़ा आपने MRP, पांच रुपे, MRP, तो ये rent का MRP होता है, standard rent, maximum retail price, आप इस product को इतने से ज्यादा नहीं बेच सकते, तो सरकार ने भी rent पर control कर रखा है, rent control act बनाया, और कहा standard rent से ज्यादा नहीं ले सकते, हर area का rent बना दिया, आप देखें, नाजायज किसी से पैस नहीं वसूल सकते, तो उनने का 3 rent पता कर किया, पहले अपने 3 rent पता कर किया, उसके बाद मेरे पास आई है, वो गया, भागा भागा 3 rent पता कर किया, आया, बोला ठीक है साब, मेरे पास fair rent भी, मेरे पास municipal rent भी, मेरे पास standard rent भी, 3 rent उसने लाके उढ़ेल दी, और मेरे पास ज चारों रेंट को कंपेर करवाए जाएगा पाच चारों की अपस में लडाई करवाई जाएगी जो जीता वही सिकंदर होगा लडाई कैसे करवाई जाएगी सरकार ने बोला इसके कुछ अलग रूल्स होंगे लडाई कैसे करवाई जाएगी इसके कुछ अलग रूल्स होंगे मैं अलग तरीके से इस तीरिंग में लडाई करवाऊंगा उससे पहले मैं आपको बता दू कि आपको किसी भी हाउस प्रोपर्टी की इंकम कैसे निकालनी है वो कहता है साब मुझे नहीं पता भी होगा कशे है 17 तसी नहीं बेटाई करवाणे जो भी दोनों में ताकतवर होगा उसको लेया मेरे पास वो आ गया, उसके बाद बोला तिरी तु एक और रेंट लेके आया था, स्टेंडर्ड रेंट, बोला हाँ, स्टेंडर्ड रेंट को भी लेया, अब जो भी इन दोनों में जीता था, इन दोनों की फाइट में, फियर रेंट और मुंसिपल रेंट में जो भी जीता था, उन दो आएगी उसकी लडाई करवानी उसको compare करवाना standard rent के साथ, जो भी कम था standard rent और इसमें जो भी higher आया था उसमें, जो भी इन दोनों में से lower होगा वो आप ले आईए उसको बोलेगे हम expected rent, that means जो house property है आपकी उससे हमारी सरकार की ये expectation है, expected है कि आपको इतना rent तो मिलेगा ही मिले हम बोलो जो तुमारे पास है actual rent received, दोनों को फिर लडाई करवा और दोनों में जो भी higher आएगा वो हो तुमारा होगा final rent, फिर मैं मानूँआ ये तुमारी आपको पठी की हुई income और जो भी income होगी उसको में एक नया नाम दूँगा called gross annual value, ये तुमारी gross पूरे साल की value होग जो सकता पांदस मिनट फालतो लगे मैं फिर कह रहा हूँ, फिर आप recall करते है, fair rent और municipal rent, दोनों की लडाई करवाई, दोनों में से जो भी बल, ताकतवर, सक्तिशाली होगा, उसको हम लेंगे, उसमें जो भी जीतेगा, उसकी standard rent के साथ लडाई करवाएंगे, फिर जो भी क मेरा expected rent, expected rent की actual rent, जो भी उस इंसान ने बोला था कि साथ मुझे actual में इतना पैसा आया है, उसके साथ लडाई करवाऊगा, compare करवाऊगा, दोनों में से जो भी higher आएगा, वो मेरा GAV कहला आएगा, पहले higher, फिर lower, फिर higher, great success, great success, चलिए जो, आपका निकल के आया, gross annual value, अब म सरकार बोली, ठीक है, आम इस पर rent पर देखे, पूरे को तो tax नहीं ले जाते, आपके कुछ खर्चे भी होगे, बोला, हाँ साब, खर्चे है, कमर तोड महंगाई है, कमर तोड महंगाई है, खर्चों में क्या क्या है, साब खर्चों में ना, सबसे पहले साब मैंने municipal tax पी कि पहले gross annual value तो फिर आगया net annual value, पहले GAV था, municipal tax माइनिस करने के बाद आगया, NAV, net annual value, net annual value में से मैं दो चीज़े माइनस करूँगा, deduction के नाम पर, deduction के नाम पर दो चीज़े, दो चीज़े मैं क्या, एक तो standard deduction, खर्चों के नाम की repair, renovation वगयरा, जो वाओ, साब मैंस कर बाद और एक, मेरा interest on loan, आपने इस घर को बनाने के लिए, इस घर को खरीदने के लिए loan लिया होगा, तो उस पर जो ब्याज जा रहा है, ज खर्चे माइनस करके profit पर ही तो tax लोगे साब, अब turnover पर tax कब से होने लगा, turnover माइनस खर्चे, business में भी तो ऐसा ही करते, sale माइनस expenses, तभी तो जो profit विच्टा उसी पर तो हम tax देते, house property में भी ऐसा ही, आपका जो भी आया, बटोर के layout और जो खर्चे होगे, वो minus करवाद हो, खर्चे कौन-कौन से हो सकते हैं, भया, घर है, घर का क्या हो सकता है, municipal tax pay किया होगा, allowed कर दिया हमने, repair, renovation, insurance वगरा कराया है, construction कराया है, कुछ थोड़ा बहुत खर्चा किया है, कोई बात नहीं है, हम उसकी flat deduction दे रहे हैं, हम यह आप पर वरोसा नहीं है, आप बहुत जूर और इंटरस्ट, आपने loan लेकर यह घर बनाया होगा, यह घर खरीदा होगा, तो उस पर जो ब्याज जाएगा, जो इंटरस्ट जाएगा, वो आप माइनस कर दीजी, जो भी बचेगा, वो आपका income from house property कहलाएगा, ठीक है, एक एक term को discuss करेंगे, GAV निकालना मैंने आपको ब कोई चीज़ होनी थी, वो हुई नहीं, कोई चीज़ होनी थी, वो हुई नहीं, मतलब आपके घर में किरायदार थे, लेकिन उनसे किराया आया नहीं, that is called unrealized rent, किराया नहीं आने के दो बुख्य कारण हो सकते हैं, दो मेन कारण क्या हो सकते हैं, एक तो यह सामने वाला बाह कहां से दो तो दो ही सूर्थों में आपके पास rent नहीं आ सकता unrealized rent house was let out आपका घर किराय पर था but rent could not be recovered from the net, दो रिजन हो सकते vacancy loss, vacancy loss का मतलब है कि आपका घर ही खाली था, कोई किराय पर था ही नहीं, loss of rent because house property remained vacant during such period, बात समझाई आपने क्या निकाल लिया आपने GAV निकाल लिया अब GAV आगया आपका आगया साथ, अब GAV आपने निकाल लिया बहुत आसान तरीके से क्या तरीका है सर, multiple rent और क्या बोलते है fair rent को compare कर और दोनों में से higher लो, जो भी आएगा higher उसको standard rent से compare कर और दोनों में से जो भी lower आएगा वो expected rent, expected rent को actual rent received से करवा दो actual rent received का क्या मतलब actual rent received का मतलब है ARR बोलते हैं, short में इसको actual rent जो आपको मिला received plus receivable जो और आना है अभी जो और आना है अभी minus unrealized rent unrealized rent साब unrealized rent माइनस कब करूँगा unrealized rent मैं माइनस कब करूँगा, आपको पता हो राची unrealized rent आप तभी minus करेंगे जब तीन condition आप फुल्फिल करेंगे ये नहीं है, आपने बोला, अरे सर वो तो बहुत गरीब इंसान अरे सर वो तो बहुत भावबुली इंसान हो, मेरे को पैसे देही नहीं है सरकार कहती है, मैं नहीं मानूँगी तुम ज़ूट भी दो बोल सकते, तुमारी साड़कार्ट हो उसके साथ unrealized rent माइनस करवाने के लिए ARR में से, आपको कुछ हमानी condition मानने पड़ी condition क्या है आपकी malafide intention नहीं होना ची bonafide intention होनी ची that means आपने आपने घर खाली करवाने के भरपूर परियास किया हो tenancy is bonafide bonafide intention होनी ची malafide नहीं होना ची आपने घर खाली करवाने के पूरे परियास किया हो आपने police complaint भी की हो आपने कहीं पर मुकदमाद भी डाला हो उस पर किये मेरा किराए नहीं दे रहा और घर खाली नहीं कर ला तीसरा आप यह नहीं कि आपने एक घर से खाली करवा के दूसरे घर में दे दिया आपके पास दो घर थे आप गोले इसको छोड़ के दूसरे बाले में रहने लग जाओ अन्रिलाइज रेंट मेरा माइनस हो जाएगा मेरे को कम टेक्स देना अपने टेनेट बोला ठीक है मुझे क्या देखा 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 आपके वो किसी भी हाउस पूपर्टी में सेम टेनेट नहीं मिलना चाहिए तो टेनेंसी बोनाफाइड होनी चाहिए, जैन्नल टेनेनसी होनी चाहिए, फेक नहीं होनी चाहिए डेफोल्टिंग टेनेंट को आपने कम्पेल किया हो खाली करने के लिए भहीा निकलो मेरे यहां से आपने उस पर case वगएरा दर्ज कराए हो आपकी वो किसी other property में occupy नहीं होना ची आपने all reasonable steps लिए हो recovery of unfaid rent के तब ही आप ARR में से minus करवा सकते हैं क्या unreliance rent सबसे पहली बात सबसे पहली बात computation of house property में आप GAV निकालते हैं लेकिन यह GAV निकालना बताया आपको normal condition नहीं है आप normal तरीके से यह GAV निकाल सकते हैं आपकी GAV को तबज्जू दी जाएगी लेकिन अगर कुछ अलग-अलग case हो सकते हैं जिसमें आपकी GAV अलग-अलग तरीके से निकलेगी सिर्फ मैं पहले point पर हूँ अभी मैं सिर्फ A point पर हूँ GAV निकालने वाले अभी हम आगे नहीं चले municipal tax पर नहीं पहुचें सिर्फ हम GAV निकाल रहे हैं यह GAV मैंने एक बताई आपको normal condition जब सब कुछ normal है बहुत शांत सब भाउस ना ups है ना downs है ना कुछ भी नहीं नोर्मल शांत चल रहा है सब कुछ तो GAV आप ऐसे निकाल सकते लेकिन थोड़ा सा भी up down हो गया तो आपको GAV निकालने के अलग-अलग तरीके मानने पढ़ेंगे सर अलग-अलग तरीके क्या होंगे अलग-अलग तरीके क्या होंगे आईए जी सबसे पहले बात करते हैं या अन-उक्यूपाइड हाउस पूपाइड की साल्फ उक्यूपाइड का मतलब है आप उस घर में खुद रहते हैं अगर आप उस घर में खुद रहते हैं तो सरकार आपसे रेंट किस मुह से मांगेगी किस मुह से मांगेगी बोलें यार हम तो खुद रहते हैं हमारे को रेंट थुड़ी आता है तो जीए वी क्या लेंगे उसकी निल उसकी जीए भी क्या लेंगे निल लेकिन सरकार आपको कहती है है मैक्सिमम दो घर ही ऐसे बोल सकते हैं कि मैं यहां पर रहता हूँ आपके पास 10 घर हैं आप बोले हो मैं तो 10 ओ घरों में रहते हो सरकार नहीं एक इंसान max to max 2 घर में रह सकता तो 2 घर का भी concept किसलिए है एक खुद के लिए एक शादी होने के बाद माबाप के लिए कई बार कुछ इंसान ऐसे होते हैं जो माबाप से अलग हो जाते हैं तो हो कहते हैं चलो कई बात निये घर में माबाप रहते होंगे एक में तुम रहते हो बड़ा परिवार है तो भी ये कंडिशन आती है only for individual HOF के लिए ये condition आई है तो इसमें GAV क्या लेंगे निल self occupied property के लिए GAV आप लेकर चलेंगे निल दूसरा मैं सिर्फ GAV की बात कर रहा हूँ अभी के लिए property let out खोल लिए आपने पूरे साल property let out की है तो ये तो मैंने बताई दिया expected rent और ARR ये तो बहुत normal वाली condition दी आपकी property पूरे साल चड़ी रही किराए पर तो obviously बात आप इसी तरीके से इस तरीके से आप अपने जीए भी निकालेंगे self occupied में निल और पूरे साल चड़ी रही तो आपकी जो जीए भी होगी वो higher of the expected rent और ARR ARR stands for actual rent received और receivable let out property vacant for a part of the year सबसे खतरना टर्म है सबसे important है लिख लो सबसे ज़्यादा बच्चा इसी में फसता है क्या है let out property vacant for part of the year किसी साल के part के लिए प्रोपर्टी आपकी खाली रही खाली रही मतलब मतलब साल के दो महीने खाली रही चार महीने खाली रही अब आप जैसे ही सरकार के पास वह पैसा ले कर पहुचे कि साब मैंने जी अब निकाल लिया हाइरव्याइर करके हाइर लोवर। ्यूंक उयर्लोवर करके यह लोग मैंने जीअब निकाली रही इतुना कम क्यों मैं तुम्हें बतलब यह बार होगी कैसे आप इसमें चीए भी निकालेंगे देखिए अगर आपका air ज्यादा है एक इसपकेटीरन से बहुत संपल बहुत शांत मतलब है यहां मतलब एक्श रेंट रेंट से मतलब एक्सपटीड रेंट क्या था लूजिकली समझ हो तूरत अमारना है बच्चे पागल रहते हैं बहुत सिंपल एर मतलब तुम खुद कह रहे हो एक्चवारेंट रेंट रेंट मेरा मान लो 100 रुपे है एया एकस्पेक्टे रेंट सरकार जो रेंट निकल वारी थी हाईर लोवर हाईर लोवर हाईर लोवर पिर वागे इसमें अस्सी आया ठाए अरे जब तुम खुदी बोल रहे हो मेरा ज्यादा है तो सरकार मानले की ठीक आग जिये वी तुमारा एया र RAM , दूसरा , अरे नहीं बहिया , आपका जो ARM है nad nie अभर के तरीके से जादा आया था ,coon ,बर्श हो गया त। अब almost . अब reverse हो गया लेकिन यह reversal जो हुआ सिर्फ vacancy के कारण था , मतलब अगर vacancy ना होती लोनो 100 100 होते , यह तो सरकार कहती कोई बात G.A.V is equal to A.R.R. actual rent और अभी तक कोई दिखका थी नहीं तीसरा case ही आया A.R.R. आपका कम था expected rent से लेकिवा कोई other ही reasons थे other reason क्या हो सकते हैं भया मानलो आपका जो expected rent था वह 60 रुपे था और जो relative था और जो expected rent था वह 1.500 रुपे था तब भी ये 100 ही आता, 100 ही आता, 100 ही आता, 100 ही आता, तो उस case में वो कहते हैं, भाया GAV सीधा सीधा expected rent माले, GAV क्या मालोगे, expected rent, दोनों में GAV ARR था, इसमें expected rent है, इसमें कई बार एक दूसरा भी point of view आता है, कि expected rent में GAV, या तो expected rent मालना है, या फिर logically सोचो, तो उनों ने बोल expected rent में से loss due to vacancy minus करवा देना, अगर by chance vacancy है, तो सरकार कहती है, वो minus करवा देना, कोई एक इसमें मान लेना, ठीक है साब, कोई एक आप इसमें opinion ले सकते हो, institute में भी दोनों चलते हैं, कई questions में कुछ है, कई questions में कुछ है, लेकिन आप कोई एक इसमें follow करके चल सकते हो, और institute कहा, कोई एक follow कर सकते हो, इसमें से, ठीक है, कई authors, जो आप direct text में अच्छे-ची books लिखते हैं, उनके कईयों के opinion ये है, कई के opinion ये है, तो आप note डालके कोई एक ले सकते हो, ठीक है जी, चलिए, तीन प्रोपर्टी हो गई, different types of house प्रोपर्टी, एक पूरे साल खाली थी, एक पूरे साल चड़ी होई थी, एक पूरे साल ना चड़के, कुछ महिने के लिए खाली थी, फूर्थ नमबर, let out for part and self occupied for part of the year, time wise, मतलब कुछ महिने आप खुद रहे, मान लीजे, आपका कोई नया घर बन रहा था, तब तक कुछ महिने, पांच महिने आप उस प्रोपर्टी में खुद थे, मतलब self occupied थी, फिर आपने वो खाली कर दी, आप नए घर में शफ्ट हो आपका higher of the expected rent, वो कह रहे, भाईया देखो, मुझे नहीं पता आप 6 महिने रहे, 8 महिने रहे, कितने महिने रहे, expected rent पूरे साल का निकालो, और actual rent जितना आपको आया था, केवल let out period का, दोनों को compare करा लो, दोनों में जो भी higher होगा, दोनों में जो भी higher होगा, वो आपकी income consider क जाएगी, जी ये भी माने जाएगी, more than two self occupied house property, deemed let out property, देखिए, सरकार कहती ही, भाईया मैं दो घर आपको लाओ करती हूँ, आप कहरो, जी मेरे तो 10 घर है, 10 के 10 self occupied, हमने मान दे, किसी दो घर को आप self occupied मान दो, बाकी के जितने भी घर होगे, वो deemed let out मान ली जाएगे, calculate करेंगे, hit and trial method से, एक question भी है, अपना question bank में, कि जिसमें तीन घर होते हैं, ABC, पहले आप दो को self occupied मानते हो, एक को let out, फिर इन दो को मानते हो, self occupied, एक को let out, फिर इन दो को मानते हो, self occupied, एक को let out, तीनों में जिसकी भी income सबसे कम होगी, वो आप ले सकते हैं, सरकार कहती है, किसी भी घर को मानो, आपकी choice है, तो जो deemed let out property है, उसमें expected rent मेरा GAV हो जाएगा, जो सरकार कहती ही, वही मानना पड़ेगा, deemed let out है, और जो self occupied है, उसमें तो obviously मेरा, निल ही रहेगा, GAV, बात समझाई की नहीं आई, आगी सब, सिंगल घर, सिंगल हाउस, आपका one portion is let out, another portion is self occupied, मतलब area wise, उपर नीचे मकान बना हुआ है, नीचे वाला self occupied है, उपर वाला let out है, या फिर एक ही floor पे 6 कमरे, 6 कमरे में से 3 में आपको दे रहे, तो 3 आपने किराये पर दे रखे, तो उस case में आपको क्या करना है, जो self occupied है, उसका GAV लेना है, निल, और जो let out property है, उसका GAV ले पेसिस पर ले, 6 कमरे थे, पहले आपने expected rent, 6 कमरे का निकाला, लेकिन 6 में से 3 में आप self occupied थे, तो सिर्फ तीन का 50% ही आप यहां पर expected rent लेगे, बात समुझ आई कि नहीं है, इतना tough chapter नहीं है, पट यह कि धान से सुनने वाली बात, यह ती types of house property, most important, most difficult यही रहता है दूसरा हमारा term था, GAV में से हम क्या minus करते थे, बोलिए, GAV में से हम minus करके चलते थे, municipal taxes, sir, यह छोड़ी-छोड़ी terms रह गई, आपने यह तो बतलाई नहीं हमें, यह वाली term रह गई, यह वाली term रह गई, और कौनसी नहीं बतलाई, बताओ-बताओ, sir, यह वाली term रह गई है, कि आप सरकार को municipal tax ले रहे, GAV में से municipal tax हमेशा minus किया जाएगा, जब वो उस owner की जेब से जाना चाहिए, टेनेंट की जेब से नहीं, owner की जेब से जाना चाहिए, और जब आप actually pay करेंगे, actually, provisional basis पर में actually pay करेंगे, तब ही allowed होगा, sir, मान लीजे मैंने पिछले 10 साल का municipal tax अब पे किया, आपको दस साल का अभी allowed हो जाएगा, sir, आने वाले तीन साल का भी आज ही पे कर दिया, आपको आज ही allowed हो जाएगा, जब भी आप पे करेंगे, actually paid, तब आपको municipal tax allowed हो जाएगा as a deduction from GAV, sir, मान लीजे टेने ने पे कर दिया, sir, tenant ने पे कर दिया, sir, tenant ने पे कर हता है, पहले मालिक देता, अब उसने किरायदार ने दे दिया, तो इसका GAV किराया बढ़ा दो, ने, वो नहीं करना आपको, ये को गलत धारना मत दार ले, चलिए साब, आईए फटा-फट, municipal tax actually born by the owner, actually paid during the previous year, allowed redirection, जिस साल में आप पे करेंगा, उसी साल में allowed हो जाएगा refund of municipal tax, आपकी income नहीं होगी, refund, municipal tax का refund आया, ज्यादा चला गया था, ये सरकार ने COVID के टाइम पर refund कर दी, कोई दिखकत नहीं है, taxable नहीं होगा, अगर आपको percentage basis पर, कई बार बोद दे देते है, municipal tax 8%, तो municipal tax 8% दिया, तो बच्चा पता है, क्या करता है, सबसे बढ़ी गलती, आपको पता है, GAV के नीचे ही, municipal tax लिखा है, तो वो क्या करता है, GAV का 8% कर देता है, सबसे बढ़ी गलती, municipal tax अगर percentage में दिया है, तो वो हमेशा municipal value का 8% होगा, ना कि GAV का 8% होगा, हमेशा दान रखना चली, municipal tax को अधर नाम, house tax, property tax, local tax, water tax भी इसी में include हुगा, ये इसके other name है, municipal tax को भाती-भाती परकार के नाम से जाना जाता है, house tax, property tax, local tax, और municipal tax के अंदर आते हैं, water tax, severance tax, fire tax, ठीक है जी, ठीक है साथ, टाइम हो गया, आदा गांटा, बोटा-बोटी, दस-पंदर, अभी समय टोट लेगे हैं, chapter खताम हो जाए, municipal tax जब आप माइनस कर देते हो, GAV में से municipal tax माइनस किया, आपका निकल क्या है, NAV, net annual value, net annual value, हाँ, जी, negative बिल्कुल हो सकती है, अगर आपने municipal tax पे कर दिया, GAV से जादा, अपने अगले 20 साल का municipal tax एक साथ पे कर दिया, GAV से काफी जादा, section 22 charging section, section 23 देखा, GAV बाला, और अब इसके बाद, section 24 आगे deduction को लेकर, section 24 आया deduction को लेकर, section 24 में deductions माइनस करता हूँ, दो इसमें deduction है, deduction A और B, A और B, दो इसमें deduction है, A और B, एक मेरी standard deduction है, एक मेरी interest के deduction है, standard deduction यह कहती है, भई, हम आपको कोई भी खर्चा allowed नहीं करेंगे, कोई भी खर्चा, no other expense, repair, maintenance, parking, charge, insurance, paint, lift, tile, which way, कोई खर्चा नहीं देंगे, हर साल NAV का 30% हम आपको flat देंगे, मांगो या ना मांगो, मिलेगा ही मिलेगा, मिलेगा, अगर NAV minus में होगी, तो deduction आपको stunt reduction नहीं मिलेगी, ठीक है जी, ठीक है साब, self occupied property में stunt deduction नेल लेगे, जी यह भी नेल होती, इस बात समझाई, stunt deduction की, जी सर, यह flat deduction है, आपकी, allowed irrespective, खर्चा करो या मत करो, मिलेगी ही मिलेगी, जैसे salary head में, stunt deduction 50,000, वैसे ही है, ठीक है साब, ठीक है जी, आज चक्कर क्या है, एनर्जी थोड़ी से कम ही से लिए भी है, आज मेरा fast भी है, तो इसलिए थोड़ी से इनर्जी कम है, बट मुझे लगा, कि अब वो टाइम आ गया है कि आर बच्चों को महनत करवाई जाए, अब आप लोग भी वेट कर रहे थे कि सर, जल्दी से September attempt के लिए revision वीडियो डाल तो, अब practice batch शुरू होने वाला है, September के लिए, फटा-फट एनर्ओल, अगर किसी को कराना है, www.jagulia.com पर जाकर practice batch के लिए नर्ओल करा लो, किसी को fast track करना है, तो fast track के लिए करा लो, GST as well as income tax, चलिए जी, interest on borrowed capital, interest on borrowed capital section 24B की अगर मैं बात करूँ, interest on borrowed capital section 24B, 24B क्या कहता है, 24B कहता है कि भाया, जो भी आप loan ले रहे हैं, गर बनाने के लिए या गर खरीदने के लिए, तो आपको मैं deduction allow करता हूँ, interest, interest की deduction में क्या होगा, interest के deduction में होगा ये, कि 24B में current year interest, देखिये जी, current year का interest आपको allow किया जाएगा, एक past year का interest allow किया जाएगा, सब दोनों में difference क्या है, difference ये है कि, देखे, आज आप घर बनाने जा रहे हैं, घर बनाने में 2-4-5 साल का time लग जाता है, आज बिल्कुल लग जाता है, एंटिला जैसे घर को तो बनाने में बता नहीं कितने सालों लग जाते हैं, तो उस दोरान आपने, डेवन पे तो आपके पास पैसा नहीं था, आपने लोन लिया था, अब लोन पे जो interest चल रहा है, वो तो डेवन से चल रहा है, घर complete हुआ, आपका जाकर 3 साल बाद, घर बनाई नहीं था, लेकिन interest जा रहा है, तो क्या अगर थे, कुछ नहीं, तो current year interest का मतलब है, जिस साल में घर complete हुआ, वो current year का interest हो तो आपको allowed हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, उसमें कोई डॉक टॉक नहीं है, बात दिक्कत कहा आती है, prior period interest की, prior period interest का मतलब है, जब भी आपका घर complete हुआ, जब भी आपका घर complete हुआ, उससे पहले की 31st March ले लो, उससे पहले की 31st March ले लो, complete, इससे पहले की 31st March ले लो, ये जो period है, ये है prior period interest, ये आपका 5 साल में allowed हो जाएगा, 5 साल, allowed कब होगा, भाया, ये तो मेरा इस साल में, 23, 24 में जाके घर complete हुआ था, जब घर complete होगा, उससी साल में तो allowed होगा, इस साल में दो चीज़े होगी, एक तो current year 23, 24 का interest होगा, और इस साल, इन सालों का, माल लीजिए, यहाँ पर ये साल है, तीन साल है, 1, 2, 3, तो तीन साल का interest divided by 5, माल लीजिए, एक लाख divided by 5, 20,000 रुपे, तो यहाँ पर current year का interest, प्लस 20,000 रुपे, पिछले सालों का interest, बात समझाए, pre-construction period interest, जब भी आपका घर complete हुआ, उससे पहले का, उससे पहले का interest एक साथ नहीं दे सकते हैं, हम आपको, हम आपको 5 साल में वो interest देंगे, कैसे देंगे, क्योंकि अगर घर बनते ही, मैंने पिछले 4 साल का interest एक साथ दे दिया, 3 साल का interest एक साथ दे दिया, loss खड़ा हो जा कि इसको खतम कर लो, क्योंकि जिस साल में घर complete हो, उस साल का, खुद का interest है, फिर पीछे का interest, फिर उससे अगले साल, फिर खुद का interest, फिर पीछे का interest, तो अगले 5 साल तक, 5 किस्तों में हम इसको, आपको अलाव कर देते हैं, दो हैं, एक current year का interest, एक pre-construction interest, हाँ जी, कहां ज शुरू होगा, 31st March, immediately, prior to the date of completion of construction, जब भी आपका घर complete होगा, उससे जस्ट पहले की 31st March, तक का interest, prior period interest में, आएगा ही, आएगा, उसका 1-5th आपको अलावड हो जाएगा, 5 installment में, successive previous year में, लावड हो जाएगा, ध्यान जेना, एक, जो most important बात है, actual basis per deduction, under section 24B, for interest available on actual basis, मतलब, आपने actually pay नहीं किया, तब भी आपको interest की deduction मिलती है, लेकिन, तुरंट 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 यहाँ पर compare कराएगे, municipal tax के साथ, municipal tax आपको तभी अलावड होता है, जब आप उसकी actual payment करते हैं, तो एक्जाम में कभी भी confused नहीं होना, कि municipal tax और interest, कौन सा, एक्पुरोल बेसेज पर था, जो सरकार को पैसा जाना था, जो सरकार को पैसा जाना था, वो actual payment था, और bank से भी लोन ले सकते हो, आप private bank से भी ले सकते हो, तो यहाँ पर उने बोला, एक्पुरोल बेसेज पर भी deduction मिल जाएगी, यह पूरा पूरा मैंने step दे रखेंगे के करके कि आप prior period interest कैसे निकालोगे, सबसे पहले आप लेंगे date of borrowing of loan, आपने किस दिन बोरो किया था, आपने आपने इस दिन बोरो किया था, यह होगी date आपकी, फिर आप लेंगे date of completion, आपका घर यहाँ पर complete हुआ था, यह होगया complete, फिर आप क्या करेंगे, last date of the financial, immediately preceding the completion year, last date, यह थी मेरी 31st March, तो जो आप period step 1 और step 3, तो यह हो गया आपका prior period, prior period को क्या करेंगे आप, prior period interest, amount of loan, rate of interest, prior period time निकाल लेंगे और उसको 5 से divide कर देंगे और हर साल, 5 साल तक आप उसको claim करते रहेंगे, panel interest कभी आपको deduction नहीं मिलती, मतलब interest, आपके को installment bounce हो गई, उसके उपर दुबारा interest लगा, वो आपको कभी भी reduction नहीं मिलेगे, लेकिन आगर आपने किसी पुराने loan को उतारने के लिए नया loan लिया है, नये loan के आप installment जा रहे है, तो वो आपको interest allowed हो जाएगा, ठीक है जी, ठीक है जाब, land may be taken for purchasing the land and even if construction done out of one fund, आप अपने पैसे से भी construction करा सकते हैं, और आप land खरीद के, मतलब land खरीद के, या फिर land loan पर लेकर और अपने पैसे से construction भी करा सकते हैं, loan may be taken for purchasing of the land, loan ले लिया, land खरीदने के लिए, घर बना रिया, उस पर अपने पैसे से चले, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब भी आप outside इंडिया, अगर आप interest पे करें, तो उस पर TDS जरूर काट लिएगा, तब ही आपको 24B में deduction allowed होगी, जब भी आप interest, मालीजे, इंटिल बना था, मुके शम्मानी को इंडिया में पैसा नहीं मिला, 5000 क्रोड घर के लिए कोई नहीं दे रहा है, वो एक काम किया, उन्होंने बहार से पैसा ले लिया, तो बोले जब भार interest पे करूंगा, तो क्या उसकी deduction मिल जाएगी, हाँ मिल जाएगी, लेकिन आप TDS जरूर काट लेना, तब ही आपको उसकी deduction मिलेगी, otherwise नहीं मिलेगी, आप ये loan ले सकते हैं, किसी भी banks, financial institution, किसी भी, चलिए, light cut कर गई है हमारी, कोई बात नहीं, आदी तुफान बहार, बहुत जोर काया है, वेदर ली में आज, काफी दिनों से बहुत गर्मी पढ़ रही है, कितनी गर limits on deduction of interest for self occupied property, क्या बोल रहा है जी, देखिए, अब ये थी वो बाते जो मैं कह रहा था कि सर्वो नहीं करवाओगे, 30,2,0,000,000,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 ,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 इंट्रस्ट की दो लाख रुपे वाली उस पर लिमिट लगा रहे हम आपको वो दो लाख रुपे तक ही देंगे, that means, that means, बात समझना सको, अगर आपकी self-occupied प्रोपर्टी तो जो इंट्रस्ट अंडर सेक्शन 24 भी है, वो दो लाख रुपे तक का मिलेगा, अगर आपकी let-out प्रोपेटी है, तो unlimited मिल जाए, यही बात थी, वो सारी की सारी, यह देखो, इंट्रस्ट अलाउड अप्टू 30,000 और 2 लाख, किसमें? Self-occupied में, यही बात थी, इंट्रस्ट अलाउड अप्टू 30,000 दो लाख, किसमें? Self-occupied में, इंट्रस्ट डिड़क्टेबल, कितना? Self-occupied property में, 30,000 दो लाख, एक ही बात थीन बार लिखी होई थी, ठीक है? ठीक है जी? ठीक है सार्व? तो वो यह कहता है, अगर आपको 24B में, Self-occupied घर के लिए, डिड़क्शन क्लेम करनी है, तो हम आपकी इंट्रस्ट की जो डिड़क्शन है, वो मैक्सिमम दो लाख रुपे तक देंगे, और दो लाख भी जब देंगे, जब आप तीन कंडिशन फुल्फिल करोगे, जो लोन आपने जो यह लोन लिया होगा, और आप्टर 1499 के बाद ही लिया होगा, आपने जो यह लोन लिया होगा, वो 1499 के बाद ही लिया होगा, एंड लास्ट वन, आप जब भी ए घर कंपलीट करेंगे, खरीदो या बनाओ, पांच साल के अंदर अंदर, खरीदो या बनाओ, पा लेकिन यह सिर्फ किस केस में मिलेगा जब आपकी हाउस प्रोपर्टी साल्फ उक्यूपाइड प्रोपर्टी होगी अगर वो लेटाउट प्रोपर्टी सरकार कहा रही अरे देखिए बात समझी सरकार नहीं क्यों लिमिट लगा दी सेल्फ उक्यूपाइड प्रोपर्टी में जीए भी क्या होता है मिल सरकार को क्या मिलना है सुनने कोई टेक्स नहीं मिलना लेकिन लेट आउट प्रोपर्टी से जीए भी क्या होगी हाई टेक्स क्या होगा हाई सरकार कहती कोई दिक्कत में यह अनलिम्टेड ले लो तो यहां पर सरकार कुछ नहीं मिल रहा था इसलिए लगा दे लिमिट लटाउट प्रोपर्टी में रेंट आता है यार प्रोपर पूरा टेक्स देने इसलिए वहाँ अनलिमिटेड अब वो मेंचन लिमिट एप्लीकेबल कम्बाइंड लिफोर टू सैल्फ उक्वाइड नॉट फॉर इच उनन बोला ता ना आप दो घर ले सकते किसलिए जहां से किराया आ रहा है जहां से पैसा आरह सरकार के पस्माँ पर कोई लिमेट नहीं नहीं अपका वो घर किराय पर है और आप रिलाइज नहीं कर पाए लेकिन कुछ सालों बाद उस बिचारे किरायदार की आत्मा जागी और आपको वो रेंट देने आया वो चड़ा गया था छोड़कर दो-तिन साल का बड़ा नुक्सान हुआ मुझे इतने सालों में आपकी बद्धुआ मुझे लगी रेंट रख लो आपका रेंट आ गया हाला कि आपने वो प्रोपर्टी बेश देती फिर भी रेंट आ गया उस केस में भी आपकी हाउस प्रोपर्टे की इलिकम कंसेडर होगी 30% माइनस कर दि दिए तो रेंट लेने का हक बनता ही नहीं है तब भी आपको रेंट लेना और वो आपका इंकम कंसेडर होगा अरियर ओफ्रेंट का क्या मतलब है अरियर ओफ्रेंट का मतलब है कि आपने रेंट बढ़ाया पिछले सालों से कि टैनेंट बोला मैंने ही बढ़ा करीद दूंगा आप कोट में चलागे कोट केस चलना था कोई बातिया आपको पीछे से बढ़ा कर देना है वो स्टिल रह रह रहा है तो जिस भी साल में मिलेगा उस साल में आपके आपके प्रपरटी की इंकम होगी 30% इसमें भी डिदक् कर रखा दा आपको मिला तब भी लेना है या ना हो आपको वो कंसीडर करना है अपनी हाउस परपरटी की इंकम यह मां अल्रेडी करवा चुका हूँ कंपोजेट रेंड का मतलब यह है कि आपका अपनी हाउस परपरटी के साथ साथ प्रीज, कुलर, एसी, टीवी, मशीन, सब कुछ दे रखा साथ में आपको फरनीचर फिक्टर्स भी दे रखे है आपको एसी ले जाओ, कुलर ले जाओ, लिफ्ट लगा लो, सब कुछ तो इस केस में दो बाते निकल कर रहाती है, अगर आपका एग्रिमेंट है, अगर इन सेपरेबल है, मतलब आप सेपरेट करी नहीं पहाए, आपने एक साथ इकटा दे रखा है तो फिर आप क्या करेंगे, या तो IFOs में टेक्स करेंगे, या PGBP में, हाउस परपटी में आप उसको टेक्स नहीं कर सकते जैसे माल लीजिए, ओडिटोरियम किराये पर ले आपने एक दिन के लिए, उसकेस में ये चीज़ हो सकती है, कि सामने वाले के हाथ में जो रेंट आप पे कर रहे हैं, वो टेक्स होगा कहां, IFOs या PGBP, वटेवर, नेचर ओफ बिजनस, ठीक है, ठीक है साथ, सारे के सारे expenses में माइनस कर दूँगा, income from house property situated outside इंडिया, अगर आपकी कोई property outside इंडिया है, वहाँ से कोई income आ रही है, कोई दिक्कत नहीं, R.O.R. है, हर केस में tax होगी, चाहें इंडिया में receive करो या मत करो, लेकिन R.N.O.R. है और N.R. है तो taxable only when received in इंडिया, बिलकुल tax ह होगी, खर्चे आपको, municipal tax paid outside इंडिया, deduct हो जाएंगे, यह मैंने आपको अल्रेडी बता रखा है, foreign currency को आप convert करेंगे, TTBR, telegraphic transfer buying rate से, आप last day, previous year के last day पर जो TTBR होगा, आप उस से foreign currency को convert कर लेंगे, इंडियान रुपीज में, अगर आपको बोल दिया, कि सिंगापूर में आपका एगर है, वहाँ से house property की income आ रही है, वहाँ पर आपने इतना मुंसी पर tax pay किया, तो मुंसी पर tax minus करवा देना, हो सकता आपको डॉलर में दिया हो, तो जो TTBR है, telegraphic transfer buying rate, last day of the previous year का, उस से convert कर लेंगे, इंडियान रुपीज में, और उपने income calculate कर लेंगे, treatment of income from co-owned property, को-owned property, मतलब एक ही property, house property के दो मालिक है, कुछ नहीं करना, मान के चलो, उसका कोई मालिक नहीं, चुप-चाप उसकी पूरी की पूरी income निकाल दो, जब income निकाल दो, proportionately बाट दो, दोनों मालिकों में, बात खतब, कौन सी बड़ी बात दी, income from such house property shall be computed as if property is on, मान के चलो, एक ही ओनर है, जब निकाल दो, तो proportionately उसके शेर में बाट देना, 30,000 और 2,000 जो interest के limit थी, वो SSC wise है, घर wise नहीं है, 30,000 और 2,000 है, जो limit लगाई थी नोने interest पर, 24B में, वो SSC wise limit है, वो house wise limit नहीं है, that means, एक घर के 2 वानिक, एक घर के 2 वानिक, तो 2,00,000 रुपे उसको भी मिलेंगे, 2,00,000 रुपे उसको मिलेंगे, मतलब टोटल एक ही घर के 4,00,000 मिलेंगे, क्योंकि 2 इंसान अलग लग, लेकिन एक इंसान की 2 house property हैं, तो 2,00,000 ही मिलेंगे, फिर 4,00,000 नहीं मिलेंगे, आपने अपनी spouse को ट्रांसफर कर दी, कोई house property without consideration या inadequate consideration, तो उस case में आपका, आप उस घर के मालिक, आपके पास, आपकी wife का celebrity तक income नहीं रही, कोई income दी हाउस wife ते, आपने दिमाग लगा, अरे मेरी तो salary से भी income है, business से भी income, house property से भी income है, house property से भी income है, house property बीवी के नाम पे पर कर देता हो, without consideration या inadequate consideration, तो जो उससे rent आएगा, वो बीवी की income नहीं मानी जाएगी, वो आपकी income मानी जाएगी, deemed ownership, आपके हाथ में उस house property की tax होगा, exception है, अगर आप agreement, अगर आप तलाक व्लाग का कोई case चल रहा, उस करण आपने तलाक के चलते है, आपने property अपनी बीव वाला हिया, या पती वाला, same concept लगेगा, exception यहाँ पर है, minor married daughter के case में consider नहीं करेंगे, deemed ownership, वो बेटी की शादी करती, बेटी पराय कर चलीगी, वही माल के मानी जाएगी, आप मालिक उसके नहीं माने जाओगे, otherwise, minor child के case में आएगा, holder of impartible assets, कई चीज़े ऐसी होती है, बाप उस case में जो भी उस property जादाद को रख रखाव कर रहा है, जो maintain कर रहा है, जो उससे benefit उठा रहा है, उसी के हाथ में टेक्स होगी, उसी को deemed owner माना जाएगा उस property को, cooperative society, member of a cooperative society, कई बार societies जो होती है, जैसे अपना गोकुल धाम society, तारक मेता को उटा चुस्मा, उसमें वो पूरी की पूरी society, गोकुल धाम society है, सारी जो flats हैं, वो गोकुल धाम society के नाम पर है, लेकिन बिडे है, जेठालाल है, तारक मेता है, इन सब के flats हैं, तो जो ये अलग share pay कर रखा महां पर रहनेगा, तो इसलिए इनको owner माना जाएगा, deemed owner अगर रेंट पर देते हैं, तो वो respectively उनके हाथ में tax किया जाएगी, वो गोकुल धाम society के हाथ में tax नहीं की जाएगी, person in position of property, आपने property का position ले लिया, amount पे कर दी, वसे आपके नाम पर sale deed नहीं हुए, मतल कारे के सारे deemed owner वाले case पता है कौन से है, कागजात में नाम किसी और का होगा, लेकिन actual में जब आप corporate will, वो था ने, lifting of corporate will, याद है, company लोगों में वो कौन सब, तो जब आप well पढदा उठाते हैं, तो आप देखते हो, actual में फायदा तो कोई और ही उठा रहा है, सब के, नाम किसी और के है, जो beneficiary उसके आथ में taxoring, और अपने property 12 या 12 साल से जादा किसी को lease पर दे दी, तो भी deemed ownership माना जाएगा, जिसको वो property अपने lease out की, losses house property के, आप intra head, एक house property का loss, दूसरी house property से set off कर सकते हो, house property का loss हो गया, किसी other head से adjust करना है, बिल्कुल कर सकते हो, can be set off, बिल्कुल allowed होगा, लेकिन दो लाक रुपे, maximum दो लाक तक allowed होगा, carry forward हो कर सकते हो, 8 साल के लिए, और आगे जाके केवल house property से ही set off कर पाओगे, उसके लावा नहीं कर पाओगे, यह आपका homework हो गया, यह आपके बड़ रीड कर लेना, last concept यह है, अगर आपने 115 BAC, default tax regime, जो इस बार के ल था, self occupied house property case में, interest की जो limit थी, 30,000 या 2,000 वो आपको नहीं मिलेगी, and set off of losses under the head income from house property against other head, house property का loss other head से आप set off नहीं कर पाओगे, अगर आपने section 115 BAC का benefit ले लिया, तो default tax regime में, चलिए जी, यह हुआ आपका house property, complete मोटा मोटी, एक घंटे में मैंने revise करा है, लेकिन मैंने कोई भी, कोई भी ऐसा topic इसमें छोड़ा ही नहीं, जो एकदम पसली से ना करा है, मैंने भगाया नहीं, यह नहीं कि सर्फ line पढानी दे, साब मेरा मकसद बिल्कुल नहीं था, इस chapter कि मैं आपको read line by line, line by line read करा दूँ और आपको खूँँ, ठीक जी, मेरी तरस से काम खतम, अब आप मैनत कीजिए, नहीं साब, मैंने ए घंटा लगाया, अपना 100% दिया, अब आपकी बार है कि आप लोग 100% देगे, वो कैसे देगे, आप टेलिग्राम जोइन चेक कर लीजिए, एक बार इस वीडियो के description में, टेलिग्राम लिंक होगा, आप उस group को जोइन कर लीजिए, वहा Thank you, thank you so much.